तीन बार के प्रधानमंत्री रहे अटल बिहारी वाजपेयी की अंतिम विदाई हो चुकी है। वे तिरानवे वर्ष के थे और भारत रत्न से सम्मानित थे। इस महान नेता की विदाई के बाद न सिर्फ पक्ष बल्कि विपक्ष भी गमगीन है। वहीं आपको बता दूं कि अटल बिहारी वाजपेयी एक ऐसा नेता थे जिसके के लिए समाज अभी तक गमगीन है। आज हमारे साथ जुड़ चुके हैं madhya pradesh कांग्रेस के प्रदेश प्रतिनिधि शैलेश गर्ग जी, जो कि हमें बताएंगे किस तरीके से कांग्रेस भी इस गमगीन माहौल में बीजेपी का साथ दे रही है, किस तरीके से विपक्ष जो है वो आज राजनीति से परे एक महान नेता के श्रद्धांजलि समारोह में शामिल हुआ। बताएं सर कि किस तरीके से कांग्रेस भी आज गमगीन महसूस कर रही है माननीय पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की अंतिम विदाई के बाद।
आप देखें, अटल बिहारी वाजपेयी एक नेता नहीं, एक मिशन थे। उनकी सोच एक उदारवादी सोच थी और देश हित के लिए उन्होंने जो काम हो सकता सब किया। अटल जी मूलतः gwalior से और उनका विशेष लगाव madhya pradesh से था। हम लोग मध्य प्रदेश वासी है, इसलिए मैं उन्हें ज़्यादा बताना चाहूँगा कि gwalior से वो रहे और gwalior से उन्होंने उन्नीस सौ पिचासी में पहला इलेक्शन लड़ा। भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो उसके जन्मदाता के रूप में अटल जी और आडवाणी जी की जोड़ी आज देश के अंदर देखी जाती है और 14 वर्षों से विगत लगातार अटल जी की तबीयत में कहीं ना कहीं खराबी चल रही थी और उस गंभीर बीमारी से वो जूझ रहे थे। हम कांग्रेस की बात करें तो राहुल जी की देखें, सोनिया जी, मनमोहन सिंह जी, सिंधिया जी, आदरणीय कमलनाथ जी, सारे लीडर देश के आज उन्हें श्रद्धांजलि देने पहुंचे क्योंकि वो उस लायक थे। अटल जी द्वारा कभी भी पक्ष विपक्ष या पक्षपात की राजनीति नहीं की गई। वो कांग्रेस की बात करें, भाजपा की बात करें या किसी भी पार्टी की बात करें, कभी भी उन्होंने अपशब्दों का यूज़ नहीं किया। लोकसभा में सबसे ज़्यादा सदन के अंदर वो नेता रहे, उन्होंने सबसे ज़्यादा उनके आप देख सकते हैं वर्जन लोकसभा के अंदर अटल जी के रहे। और उन्नीस सौ निन्यानवे और पंचानवे की बात करें, जब देश बड़ी बुरी गति से गुजर रहा था, अटल जी की सरकार डेढ़ साल के लिए बनी, फिर उन्होंने लगातार उन्नीस सौ निन्यानवे से 2004 तक एक सफल सरकार भारत देश को दी, इंडिया शाइनिंग का नारा दिया, भारत उदय का नारा दिया और कई प्रकार की योजना उनके नेतृत्व में लागू हुई।
एक वाक्य मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, इंदिरा जी के टाइम पे जब अटल जी पहली बार संसद का चुनाव हारे थे, तब इंदिरा जी ने खुद दुख व्यक्त किया था और उन्होंने कहा था कि संसद में ऐसा नेता होने का बहुत ज़रूरी है। इस विषय में आप संक्षेप में बताइए कि जब पक्ष और विपक्ष के बीच में राजनीति से परे होकर रिश्ते हुआ करते थे।
ये मैं यही कहना चाहूँगा, सबसे बड़ी खूबी जो देखी जा सकती है कि राजनीतिक रूप में तो कांग्रेस और भाजपा के अंदर देश हित को लेकर कभी भी जब बड़े मुद्दे होते थे तो इंदिरा जी हो, राजीव जी हो या लाल बहादुर शास्त्री रहे हो या नेहरू जी रहे हो, अटल जी का योगदान हमेशा रहा। कभी भी बड़े मुद्दों पर उनके से चर्चा होती थी और अटल जी पूर्ण रूप से साथ देते थे। आप देखें जो एक बड़ा डेलीगेट गया था, उसके अंदर अटल जी को विपक्ष के नेता के रूप में इंदिरा गांधी ने विदेश भेजा था बात करने के लिए, अपना देश का पक्ष रखने के लिए। और जब इंदिरा जी हारी थी चुनाव, जब अटल जी दुखी हुए थे, और जब अटल जी हारे थे, जब इंदिरा जी बड़ी दुखी हुई थी कि ऐसा नेता सदन में नहीं है, क्योंकि लोकसभा के अंदर कई प्रकार के मुद्दों की बात हो, उस पर अपनी बेबाकी से राय रखने वाले अटल जी थे।
अटल जी एक बहुत बड़े कवि थे और ऐसी कई खूबियाँ थी जो कि अटल जी के बारे में जनता उनके लिए दीवानी हुआ करती थी। जो उनकी अन्य खूबियाँ हैं उस उसके बारे में प्रकाश डालिए और जो उनकी स्वरचित कविताएं हैं उनके बारे में आप प्रकाश डालिए।
अटल जी का जन्म जन्म जो है 1924 में हुआ था और 2018 16 अगस्त 2018 को उनका निधन हुआ। और इस बीच में उन्होंने कई प्रकार की कविताओं के माध्यम से भी देश को और विदेश को उनकी कविताएं आज याद होगी। मैं समझता हूं कि ये बहुत उनकी सबसे फेमस कविता थी 15 अगस्त की पुकार और कदम मिलाकर चलना होगा, आपकी हरी हरी दूर कब। ये 15 अगस्त के अंदर उन्होंने एक कवि कविता लिखी थी कि अभी आज़ादी दूर है, हमें कई प्रकार की आज़ादी के लिए अभी लड़ाई लड़ना होगी और देश हित के लिए कई प्रकार के काम करना होंगे। विशेषकर कवि कवि के रूप में अटल जी इस देश के अंदर और विदेश के अंदर फेमस हुए।
अच्छा, इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है जब किसी नेता के लिए, जब किसी प्रधानमंत्री के लिए एक अन्य देश ने अपना झंडा आधा झुकाया है उसके राजकीय सम्मान के लिए। मॉरिशस ने, मॉरिशस जैसे देश ने अपना राष्ट्रीय ध्वज आधा झुकाया है पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के सम्मान के लिए। इस बारे में आपका क्या कहना है?
मैं वही कहना चाहता हूं कि देश हो या विदेश हो, जब एक नेता आज अटल का आज अटल जी का नाम लो तो जी अपने आप लग जाता है, ये सम्मान होता है। देश के अंदर ऐसे कम नेता हैं जिनका सम्मान किया जाता है। हम देखें आज नेहरू जी को चाचा नेहरू कहा जाता है, लाल बहादुर शास्त्री जी की बात करें, आप राजीव जी की बात करें, इंदिरा जी की बात करें या अटल जी की बात करें, अपने आप एक सम्मान के रूप में, तो ऐसा ही सम्मान उन्हें विदेश में भी मिलता रहा। देश की बात करें, विदेश की बात करें, दोनों जगह अटल जी का सम्मान था। इसीलिए आज मॉरिशस ने उनके श्रद्धांजलि देने के लिए आज अपना झंडा नीचे किया।
तो ये थे कांग्रेस के प्रदेश प्रतिनिधि शैलेश गर्ग जी, जिन्होंने बताया कि ना सिर्फ बीजेपी बल्कि कांग्रेस भी इस शोक में काफ़ी दुखी है और वो खुद अपना दुख व्यक्त करते हैं कांग्रेस के वरिष्ठ नेता। मैं हूं युवराज सिंह पुरावत, धर्मेंद्र यादव के साथ MP news indore.